Everyone, welcome to domestic engineer. तो आज मैं एक छोटी सी ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही छोटा सा ये वीडियो है जो कि एक अच्छा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप बिल्कुल ही बिगनर्स हो और आप इस तरह से ओपन पेज वाली स्वेटर बनाते हो, कार्डिगन बनाते हो, जिसमें आगे के दो पल्ले हम अलग-अलग तैयार करते हैं, जब हम शुरू-शुरू में ऐसे प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करते हैं तो एक दिक्कत आती है कि हमें ये नहीं पता चलता है कि एक पल्ले की हमने कितनी लेंथ रखी है या दूसरे पल्ले की हमने कितनी लेंथ रखी है। तो एक हमें आ, मैं आपको एक इजी वे आज शेयर करने जा रही हूँ जिसमें आप दोनों पल्ले एक साथ बुन सकते हैं ताकि आपको मेज़रमेंट करने में दिक्कत ना हो। जनरली क्या होता है कि इस तरह के पल्ले जब हम बनाते हैं तो कई बार इंच टेप की हेल्प से भी थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, या प्लेन आप बुनते हैं तो आपको काउंट करना नहीं आता है कि किस तरह से इसको काउंट करना है, नहीं समझ आता है। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स में हमें क्या करना चाहिए, अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर्स हैं तो देखिए यहाँ पे ये दोनों पल्ले मैं साथ साथ बुन रही हूँ और टू needles पे ही बना रही हूँ। इससे क्या होता है कि अगर आपके पास ज़्यादा needles भी नहीं है तो भी इजीली आप टू नीडल से ये दोनों पल्ले एक साथ बना सकते हो। तो अब यहाँ पर ये देखिए ये वाली रो मैंने कंप्लीट की है और ये देखिए ये वाला धागा मेरा यहाँ है, ये रो मैंने कंप्लीट की है और यहाँ से ये देखिए ये धागा मेरा एज पॉइंट पे है। तो अब यहाँ से मैं साइड टर्न करूँगी, ये देखिए इस तरह से ये वाली रो मेरी यहाँ से कंप्लीट हो गई। अब यहाँ से इसको बुनना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से इन टू needles की हेल्प से ही मैं इसको बना के कंप्लीट करूँगी। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए सीधा उल्टा, ये देखिए इस तरह से टू needles की हेल्प से ही जो है इस प्रोजेक्ट को बना के हम कंप्लीट कर लेंगे। अब इस पूरी रो को मैंने ऐसे ही यहाँ से बुनना है और कंप्लीट करना है। ये देखिए ये रो मैंने बना के कंप्लीट कर ली। अब बैक साइड से जो बैक की रो है इसकी वो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए इस तरह से बैक की रो को मैं वैसे ही बुनना है जैसे बुनते आ रहे हैं। ये देखिए इस बैक की रो को मैं यहाँ तक कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से जब ये रो मेरी कंप्लीट हो गई, अब मैं क्या करूँगी, इसको बैक में यहाँ पे नहीं बुनूँगी, अब मैं दूसरी, दूसरे पल्ले पे शिफ्ट करूँगी और सेम टू रोज़ मैंने यहाँ पे भी इसी तरह से बुननी है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए इस तरह से सेम उसी तरीके से मैंने यहाँ पे भी टू रोज़ कंप्लीट करनी है। ये देखिए इस रो को, इस रो को ऐसे बुनूँगी, फिर बैक की रो को कंप्लीट करूँगी, फिर वापस से मैं इस पल्ले पे आके इसकी टू रोज़ कंप्लीट करूँगी और वापस से फिर इस पल्ले पे टू रोज़ कंप्लीट करूँगी। इससे क्या होगा कि दोनों पल्ले मेरे साथ के साथ बन जाएंगे। वैसे तो आप सिंगल सिंगल भी इसको बना सकते हो, क्योंकि डिज़ाइन जब डालते हैं तो आप डिज़ाइन से काउंट कर सकते हो, लेकिन अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर्स हैं तो आप इस तरह से दो पल्ले जो फ्रंट के हैं वो किसी भी तरह के डिज़ाइन में, इवन आप प्लेन अगर बुन रहे हो तो बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि डिज़ाइन में तो फिर हम काउंट कर लेते हैं कि ये एक, एक पल्ले में कितने डिज़ाइन डले हैं, वैसे ही दूसरे में डालेंगे। लेकिन जब हम बिल्कुल प्लेन स्वेटर बुनते हैं तो इस तरह से स्टिचेस को इनको काउंट करना थोड़ा मुश्किल होता है बिगनर्स के लिए। तो दोनों पल्ले इस तरह से जब हम साथ साथ बनाते हैं तो दोनों पल्ले एक तो साथ ही बन जाते हैं और दूसरा आपको काउंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत इजीली बन जाते हैं। तो ये था मेरा एक छोटा सा नॉलेज शेयरिंग वीडियो। प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you so much.